Asslamo alaikum friends, welcome back. कैसे हैं आप? दुआ करती हूँ आप सब ठीक हो और आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी टेन थर्टी हो रहे हैं, वैसे तो हमारी मॉर्निंग हो जाती है एट ओ क्लॉक, बल्कि उससे पहले ही मैं उठ जाती हूँ। बच्चों को फीडर वगैरह देख के इनको स्कूल के लिए भेज देती हूँ और ब्रेकफास्ट करने के अभी बल्कि कर ही रहे थे कि आज मेड आ गई थी और आज टेन थर्टी पे हमारी सफाइयाँ वगैरह, घर नीट क्लीन हो चुका है, हर काम हो चुका है। तो जी आज मेड इसलिए जल्दी आई थी कि अनाउंस हुआ था कि लाइट ऑफ होगी, तो इसलिए उन्होंने जल्दी से आके सफाइयाँ वगैरह कर दी। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि लाइट नहीं ऑफ हुई। तो आज मैं बहुत ज़्यादा खुश थी और मुझे एक चीज़ की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी, वो मुझे मिल गई, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो जी जो न्यू है मेरे चैनल पे, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और bel icon प्रेस कर दें। आज हम बहुत मज़े का बनाने वाले हैं पराठा, cheese patato paratha बहुत मज़े का बनेगा, बच्चों के लिए स्पेशल मैंने आज बनाया था, तो आपके साथ भी शेयर करूँगी। और ये मोमिन देख रहा था टीवी और शुक्र है अल्लाह का इसके उठने से पहले ही सफाइयाँ वगैरह हो चुकी थी, वरना इसने लाजमी ही पानी में जाना होता है, तो मैंने फिर इसके पास पीछे पीछे ही रहना होता है। और आज मौसम भी बहुत ज़बरदस्त है, आज अच्छी खासी धूप निकली है, तो मैं भी आज जल्दी फ्री हो जाऊंगी और फिर कुछ देर बैठूंगी धूप में जाके। विंटर्स में मैं ऐसे करती हूँ ना कि जब धूप में जाती हूँ ऊपर वॉशरूम में, वहाँ पे ही बच्चों को नहला के थोड़ी देर इनको भी धूप में बैठा देती हूँ। तो लाजमी धूप में भी बैठना चाहिए, ये भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और हम समर में जिससे बचते हैं ना, विंटर में हमें उसी की ही ज़रूरत होती है।
मम्मी छोना बेबी पारा बेबी है।
तो जी आ गई हूँ मैं किचन में और ये बीफ का कीमा है और ये पोटैटो मैंने सुबह में ही बॉयल करके रख लिए थे, तो मैं हाफ़ कर लेती हूँ ना, फिर जल्दी बॉयल हो जाती है। आजकल गैस इशू है। और ये बाज़ार से ही जब मैं कीमा चॉप करवाती हूँ ना, तो उसमें मैं चीज़ें आपको बताती हूँ क्या क्या मैं साथ में ही अवैस को दे देती हूँ और साथ में ये चीज़ें भी चॉप करवा लेते हैं, फिर अच्छे से हो जाती हैं। और ये मोमिन को मैं देने लगी थी हाफ बॉयल एग। सुबह जब ये उठता है ना तो कभी रस ले लेता है और कभी ये, तो ये भी खिलाना इसको इतना मुश्किल हो जाता है। फिर इसको मोबाइल देती हूँ, कभी बातों में लगाती हूँ, फिर ये खाता है, बहुत भागता है ये खाने से, बहुत मुश्किल से इसको कुछ खिलाना पड़ता है। जब खाता है ना तो हाथ में लाजमी इसके मोबाइल हो, जैसे ही मोबाइल इससे ले लिया तो वहाँ ही स्टॉप कर देगा खाना, इतना ये खाने का चोर है।
जी तो मैंने आपको बताया था ना, मैं बहुत खुश हूँ और Meri khushi ke waja यही है, हमने ये ले ली है न्यू फ्रिज और माशाल्लाह से इसका जंबो फ्रीज़र है, बहुत ज़बरदस्त है और अल्लाह ताला सबको ही दे। माशाल्लाह से बहुत मुझे पसंद आई, मेरी सिस्टर की तरफ थी जब उसने ली थी ना, तो मैंने सोचा था कभी हम भी लेंगे, लेकिन इतना नहीं पता था इतनी जल्दी ले लेंगे। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला सबको ही दे। तो जी कैसा लगा आपको हमारा फ्रिज, ज़रूर बताइए। जी फ्रेंड्स, मैं अब आ गई हूँ दोबारा किचन में और आपको मैं अब बताऊंगी कीमा मैंने चॉप करवाने से पहले क्या-क्या अवैस को दिया था, इसमें क्या-क्या मैंने मीन के चॉप करवाया है। और पहले मैंने बास्केट में ये देखें ऐसे कीमा ला के रख दिया था, वहाँ पे भी जब अवैस पीस लेते हैं ना उसको अच्छे से वॉश करवा के उसका पानी अच्छे से ड्राई कर लेते हैं, लेकिन आपको पता है थोड़ा बहुत फिर भी निकल आता है। इसमें मैंने प्याज भी डलवाया है, उसका पानी भी होता है, तो ऐसे बास्केट में डाल देंगे तो जो एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो सारा निकल जाएगा, दोबारा से इसमें पानी नहीं आएगा और ये ऐसे ही आपका ड्राई रहेगा। तो मैंने ये तकरीबन टू के जी था मीट और पाँच से छः मीडियम मैंने इसमें प्याज अवैस को कटिंग करके दे दिए थे और एक पाव होंगी इसमें हरी मिर्ची और इतना ही तकरीबन अदरक होगा। तो आपको पता है ये है बीफ, तो इसमें अदरक थोड़ा ज़्यादा ही डालती हैं, बल्कि एक पाव से ज़्यादा ही होगा। तो मैंने कीमे के साथ ही इसको चॉप करवा लिया और घर में अब इसमें कुछ मसाले वगैरह डाल लूँगी और इसको ऐसे ही फ्रिज में रख लूँगी। जब दिल किया तो इसके हम कबाब बना लेंगे। और जी मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या-क्या हमने डालना है। और तकरीबन चार से पाँच अंडे मैं इसमें डाल लूँगी। अंडे डालने से ना जब हम इसके कबाब बनाएंगे या फिर मैं इसके कोफ्ते भी बनाऊंगी एक दिन, तो हमें इसमें पाउडर नहीं डालना पड़ेगा। मीन के कुछ लोग होते हैं बेसन इसमें डालते हैं इसको जोड़ने के लिए, या फिर कुछ लोग होते हैं इसमें वो चने का पाउडर डालते हैं, कुछ यानी कि कुछ ना कुछ इसमें डालते हैं इसको जोड़ने के लिए। लेकिन जब वो हम इसमें डाल हैं तो फिर उस उसका टेस्ट भी हमें इसमें आएगा, तो कीमे का टेस्ट चेंज हो जाता है। तो अवैस तो बिल्कुल भी इस हक़ में नहीं है कि इसमें कुछ भी <laughs> डाला जाए, तो इसलिए आप भी कोशिश करें ना डालें, ये एग डाल लें तो कभी भी नहीं टूटेंगे। तो इसमें अब हम नमक डाल लेंगे और बाकी इसमें हम ये थोड़ी सी अजवाइन डाल लेंगे, ये भी अच्छी होती है हाजमे के लिए, जो हम कबाब वगैरह खाते हैं तो ये डाल लेना तो गैस वगैरह नहीं होती है, हाजमे के लिए बहुत अच्छी है अजवाइन। मैं तो लाजमी ही इसमें डालती हूँ।
और ये गरम मसाला इसमें आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल दें। और ये ज़ीरा मैंने साबुत ही इसमें डाल दिया। और क्रश रेड चिली इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास क्रश घर में ना हो तो पाउडर इसमें डाल लें, वो भी डाल सकते हैं, लेकिन क्रश का ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। कोशिश करें यही डालें। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मैंने थोड़े से स्पाइसी ही बनाए हैं। जब कबाब वगैरह खाएं आपको पता स्पाइसी थोड़े से अच्छे लगते हैं। जब कोफ्ते वगैरह मैं इसके बनाऊंगी ना तो उसमें फिर मैं मिर्च वगैरह नहीं डालूंगी। तो जी ये देखें हमारा मटेरियल हो गया है तैयार। अब मैं इसको ऐसे ही फ्रिज में रख लूँगी। जब आपको पता है विंटर में तो मोस्टली दिल करता है चाय के साथ कुछ कबाब वगैरह हो, तो जब दिल किया तो निकाल लूँगी। ऐसे मैं ना ऐसे इसका मटेरियल बना के फ्रिज में अपने सेफ रखती हूँ। कभी भी दिल किया तो निकाल के बना लिए और दिल किया कोफ्ते बना लिए। अब ये मटेरियल हमारा रेडी है, हमें ज़्यादा कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो मसाला तैयार किया और कोफ्ते बनाए। कोफ्ते की रेसिपी ऑलरेडी ही मेरे चैनल पे, आप अगर चाहें तो देख सकते हैं। जी तो फ्रेंड्स अब बनाते हैं अपना पटाटो cheese Paratha, जो बहुत मज़े का बनने वाला। आलू का मटेरियल मैंने तैयार करके रख लिया था, जो मैंने अपने लिए और अवैस के लिए मटेरियल बनाया था ना, उसमें स्पाइसेस मैंने कुछ ज़्यादा डाल लिए थे। बच्चे बहुत कम पसंद करते हैं तो बच्चों का मटेरियल मैंने पहले निकाल लिया था। तो अवैस को पसंद है उसमें बारीक बारीक कटा हुआ प्याज हो, तो nurhain बिल्कुल नहीं पसंद करती, इसलिए मैंने सिंपल जब मैंने पटाटोस को मैश किया था तो मैंने उसमें लाइट नमक मिर्च निकाल के तो इनका मैंने ये देखिए ऐसे लाइट सा मैंने निकाल लिया था। तो अपने जो मैं हमने अपने पराठों के लिए जो मटेरियल बनाया था तो उसमें स्पाइसेस ज़्यादा थे और।
जी फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको पराठा, cheese patato paratha? I hope आपको अच्छा लगा होगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों के लिए बहुत बेस्ट है। बच्चों को आप लंच में भी दे सकते हैं। मेरे बच्चे तो बहुत ज़्यादा शौकीन हैं, तो मैंने सोचा चलें आपके साथ भी शेयर करती हूँ, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बच्चों को मैंने लंच करवा के सुपारा पढ़ने के लिए भेज दिया और मम्मी सो रहा था, तो अब मैं अवैस की ये कुछ शर्ट्स थी वो प्रेस करने लगी थी। जब भी मैं लॉन्ड्री करती हूँ ना और जब कपड़े फोल्ड करती हूँ तो मैं जो इनकी शर्ट्स होती हैं वो सेपरेट रख लेती हूँ, वो बाहर होती हैं ना तो प्रेस हो जाती हैं। वैसे तो अगर कबट में रख दो तो वैसे ही रह जाती हैं। वैसे तो अगर मुझसे ना भी की जाए ना तो अवैस खुद कर लेते हैं, अल्लाह का शुक्र है ये मुझे तंग नहीं करते। लेकिन सुबह सुबह फिर जब ये खुद करते हैं ना तो मुझे होता है कि मैं यानी कि इनके करने से पहले ही करके रख दूँ तो इनको टेंशन ना हो, नहीं तो ये खुद तो कर लेते हैं। तो जी यहाँ मैं चाहती हूँ इजाज़त। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप न्यू है मेरे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करना मत भूलिएगा और bel icon प्रेस कर दें। और अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में मेरे से आप पूछ सकते हैं। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।